कंटिन्यू है। और कुछ स्पेशल multispecility hospital है जैसे कि AIIMS दिल्ली है, तो वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर है, बहुत सारे अलग अलग डिपार्टमेंट है, तो वहाँ पे आईपीडी और ओपीडी बेसिस की दोनों तरीके की मल्टी स्पेशलिटी सर्विस प्रोवाइड की जाती है। तो देखते हैं कि कौन कौन से AIIMS हैं और कहाँ कहाँ पे वो लोकेटेड है। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे भारत के हेल्थ डिपार्टमेंट के एक इम्पोर्टेंट पार्ट और multi speciality hospital AIIMS all India medical institute of science के रिगार्डिंग कि भारत में total kitte Aiims है और कहाँ कहाँ पे वो लोकेटेड है, कौन से स्टेट में वो सिचुएटेड है। अगर आप as a non medical audience है तो भी ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहने वाला है, और आप मेडिकल ऑडियंस है, मेडिकल एम्प्लॉय है या मेडिकल स्टूडेंट है या नर्सिंग स्टूडेंट है या पैरामेडिकल स्टूडेंट है तो भी ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहने वाला। नॉन मेडिकल के लिए तो कि हम कहाँ कहाँ से हेल्थ सर्विसेज ले सकते हैं ना, जो भी ट्रीटमेंट है किसी भी डिजीज से रिलेटेड है तो वो हम कहाँ कहाँ से ले सकते हैं एक बेटर फैसिलिटी में, एक एडवांस वे में। तो वो जब आपको AIIMS की लोकेशन पता होगी या स्टेट का पता होगा कि कहाँ पे AIIMS लोकेटेड है, कौन सी AIIMS में किस प्रकार की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाती है, तो आप वहाँ से आसानी से हेल्थ ट्रीटमेंट आप ले सकते हैं। तो ये वीडियो मेडिकल और नॉन मेडिकल दोनों ऑडियंस के लिए बेनिफिशियल रहने वाला है, तो बने रहे वीडियो के एंड तक। स्टार्ट करते हैं हमारा आज का लेक्चर। तो सबसे पहले अगर हम बात करें टोटल काउंटिंग की, जो अभी एग्जैक्टली Working में है AIIMS, तो टोटल काउंटिंग में nineteen one nine nineteen AIIMS अभी टोटल Working में है। तो कुछ AIIMS इसमें से ओपीडी बेसिस की सर्विसेज दे रहे और कुछ AIIMS इसमें से आईपीडी बेसिस की सर्विस। ओपीडी बेसिस की सर्विसेज जिसमें पेशेंट को आ, देखा जाता है और उसी टाइम उसको ट्रीटमेंट देके वापस भेज दिया जाता है, मतलब एडमिशन की प्रोसेस वहाँ पे नहीं चलती है। अभी अभी कुछ कुछ हॉस्पिटल एडवांस नहीं है, जो भी AIIMS है जो भी रिसेंटली लोकेटेड हुए, जो इस्टेब्लिशमेंट है उनका भी एक दो साल पहले का ही है, तो वहाँ पे प्रॉपर फैसिलिटी नहीं है, लेकिन वहाँ पे ओपीडी बेसिस पे जो सर्विसेज है वो कंटिन्यू है। और कुछ स्पेशल multispecility hospital है जैसे कि AIIMS दिल्ली है, तो वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर है, बहुत सारे अलग अलग डिपार्टमेंट है, तो वहाँ पे आईपीडी और ओपीडी बेसिस की दोनों तरीके की मल्टी स्पेशलिटी सर्विस प्रोवाइड की जाती है। तो देखते हैं कि कौन कौन से AIIMS हैं और कहाँ कहाँ पे वो लोकेटेड है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे मेंशन कर रखा जितने भी AIIMS है उनके नेम यहाँ पे मेंशन कर रखा। उसके बाद में कि कब वहाँ पे ये इस्टेब्लिश हुए, मतलब कौन से ईयर में वो आ, उनकी स्थापना हुई AIIMS की वो है। और थर्ड थिंग यहाँ पे लिखी हुई है कि कौन कौन से स्टेट के अंदर वो लोकेटेड है ना, डायरेक्ट यहाँ पे स्टेट का नाम मेंशन कर रखा है, तो कौन कौन से स्टेट में वो लोकेटेड है। और नेक्स्ट यहाँ पे लिखा हुआ है कि upcoming AIIMS, कौन कौन से AIIMS अभी आने वाले, मतलब उनका जो प्रपोजल है वो एक्सेप्ट हो चुका है, बट अभी जो बिल्डिंग वगैरह है, इंफ्रास्ट्रक्चर है वो प्रिपेयर नहीं है, मतलब अंडर कंस्ट्रक्शन जो है वो चल रहा है। तो कौन कौन से upcoming AIIMS है जिनके प्रपोजल एक्सेप्ट हो चुका, तो वो मैंने यहाँ पे अलग से मेंशन कर रखा। जो टोटल 19 है वो Working में है, तो उनके बारे में एक बार वन बाय वन हम देख लेते हैं।
तो सबसे पहले टॉप पर है AIIMS दिल्ली, जिसका एस्टैब्लिशमेंट 1956 में हुआ और ये दिल्ली के अंदर लोकेटेड है। नेशनल इंस्टीट्यूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क 2022 के अकॉर्डिंग अभी जितने भी AIIMS है उसमें टॉप रैंकिंग पे AIIMS न्यू दिल्ली है, जिसको AIIMS दिल्ली नाम से भी जाना जाता है और जिसका एस्टैब्लिशमेंट 1956 में हुआ था और दिल्ली के अंदर ये लोकेटेड है। उसके बाद में 2012 तक कोई भी AIIMS नहीं आया। 2012 में टोटल 6 AIIMS स्टैब्लिश हुए थे। तो वो 6 कौन कौन से हैं? AIIMS जोधपुर है जो हमारे राजस्थान में लोकेटेड है, AIIMS भुवनेश्वर है वे भी 2012 में आया था जो हमारे उड़ीसा में लोकेटेड है, AIIMS ऋषिकेश है ये भी 2012 में आया था, उत्तराखंड में ये लोकेटेड है, AIIMS रायपुर है ये भी 2012 में आया था, मतलब इसका एस्टैब्लिशमेंट ईयर है वो 2012 है जो कि छत्तीसगढ़ के अंदर लोकेटेड है। AIIMS भोपाल है और AIIMS पटना, AIIMS भोपाल 2012 में आया था, मध्य प्रदेश में ये लोकेटेड है, और AIIMS पटना 2012 में बिहार के अंदर स्टैब्लिश हुआ था। तो 2012 में टोटल 6 AIIMS आए थे और इनके स्टेट है जो कि मैंने वन बाय वन यहाँ पे मेंशन कर रखे। उसके बाद में जो 8th नंबर पे AIIMS आया था AIIMS रायबरेली, जो कि 2013 में इस्टेब्लिशमेंट हुआ था, जो यहाँ पे ईयर मैंने मेंशन कर रखा वो 2013 है, और ये उत्तर प्रदेश यानी यूपी के अंदर लोकेटेड AIIMS रायबरेली, मतलब यूपी के अंदर ये अपनी सर्विस प्रदान कर रहा है ना एक इंस्टीट्यूट के रूप में। नेक्स्ट है 9 नंबर पे AIIMS नागपुर। AIIMS नागपुर 2018 में, मतलब 2013 से 2018 के बीच में कोई AIIMS नहीं आया। उसके बाद में डायरेक्ट ये जो भी मैंने सन यहाँ पे मेंशन कर रखे हैं वो सिक्वेंशियली मेंशन कर रखे हैं कि जैसे 2012 के बाद में 2013, तो इसके बीच में 14, 15, 16, 17 तक कोई भी AIIMS नहीं आया था, सिक्वेंस रूप में यहाँ पे मेंशन कर रखा। अगर आप स्टूडेंट है, किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो भी ये वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल रहने वाला है, क्योंकि ये एग्जाम में डायरेक्ट पूछे जाने वाले क्वेश्चंस भी यहाँ से बनते हैं ना, तो ये वीडियो कहीं ना कहीं आपके लिए हेल्पफुल होने वाला है। तो AIIMS नागपुर हमारा महाराष्ट्र में सिचुएटेड है। AIIMS मंगलागिरी 2018 में आया था ये भी, और आंध्र प्रदेश में ये लोकेटेड है। अभी भी इसमें आईपीडी बेसिस की सर्विसेज चल रही है। कुछ कुछ बिल्डिंग्स अभी जो भी AIIMS है जो रिसेंटली जैसे 2018 के बाद वाले AIIMS है जितने भी, तो इनमें बहुत सारे बिल्डिंग जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो भी प्रिपेयर हो रहा था। बहुत सारे AIIMS के अंदर अभी जो आईपीडी बेसिस की सर्विस है वो पेंडिंग में है, ओनली वहाँ पे ओपीडी बेसिस की सर्विस प्रोवाइड की जा रही है। नेक्स्ट AIIMS गोरखपुर जो कि यूपी के अंदर लोकेटेड है, 2019 में स्टैब्लिश हुआ। मतलब उत्तर प्रदेश में दो AIIMS है, एक तो हो गया AIIMS रायबरेली और दूसरा AIIMS गोरखपुर। नेक्स्ट है AIIMS बीबी नगर, AIIMS बीबी नगर तेलंगाना के अंदर लोकेटेड है, 2019 में आया था। 2019 में टोटल 5 AIIMS स्टैब्लिश हुए थे। तो फर्स्ट हो गया गोरखपुर, सेकंड है बीबी नगर और नेक्स्ट AIIMS भटिंडा 2019 में आया था ये भी, और पंजाब के अंदर अपनी ये सर्विस दे रहा है, मतलब एज ए इंस्टीट्यूट वहाँ पे लोकेटेड है AIIMS बठिंडा। नेक्स्ट है 14 नंबर पे AIIMS कल्याणी। AIIMS कल्याणी 2019 में आया था ये भी, और वेस्ट बंगाल के अंदर ये लोकेटेड है। नेक्स्ट है AIIMS देवघर, AIIMS देवघर 2019 के अंदर ये भी स्टैब्लिश हुआ था और झारखंड के अंदर ये अपनी सर्विस प्रोवाइड कर रहा है। तो टोटल 5 AIIMS हमारे 2019 के अंदर इस्टेब्लिश हुए थे। नेक्स्ट है 16 AIIMS राजकोट जो 2020 में गुजरात के अंदर इस्टेब्लिश हुआ, तो ये गुजरात के अंदर अपनी सर्विस दे रहा है। जो भी गुजरात के ऑडियंस है या जो भी पब्लिक है वो यहाँ से सर्विस ले सकते हैं। बट इसमें बहुत सारे हॉस्पिटल हैं जहाँ पे प्रॉपर तरीके से अभी आ, मतलब वर्किंग स्टार्ट नहीं हुआ, तो वो नियर बाई जो भी स्टेट उनके रहता है वहाँ से वो सर्विस ले सकते हैं। नेक्स्ट है AIIMS गुवाहाटी जो कि 2020 के अंदर आया था, असम में ये लोकेटेड है। नेक्स्ट है AIIMS विजयपुर 2020 में ये भी आया था, जो टोटल 4 है उनमें से, और ये जम्मू के अंदर लोकेटेड है। नेक्स्ट है AIIMS बिलासपुर, AIIMS बिलासपुर 2022 के अंदर आया था और हिमाचल प्रदेश के अंदर ये लोकेटेड है। तो डिफरेंट डिफरेंट स्टेट में डिफरेंट डिफरेंट AIIMS लोकेटेड है और अभी जो 2012 के बाद तो अच्छे से AIIMS आने लग गए, मतलब 2012 से पहले 1956 तक कोई भी AIIMS नहीं, नहीं था एक्सेप्ट AIIMS दिल्ली। तो 2012 में टोटल 6 AIIMS आए, उसके बाद 2013 में एक AIIMS आया था यूपी के अंदर रायबरेली, 2018 में फिर 2 AIIMS स्टैब्लिश हुए नागपुर और मंगलागिरी। Then उसके बाद में 2019 के अंदर टोटल 5 आए थे AIIMS हमारा गोरखपुर, AIIMS बीबीनगर, AIIMS Bathinda, कल्याणी और देवगढ़। उसके बाद में 2020 के अंदर टोटल 4 AIIMS स्टैब्लिश हुए थे, AIIMS Rajkot, AIIMS Guwahati, AIIMS Vijaypur, AIIMS Bilaspur. तो ये टोटल 19 AIIMS जो है, टोटल 19 AIIMS जो है अभी एज ए वर्किंग है, मतलब अभी इनमें जो हेल्थ से रिलेटेड फैसिलिटीज़ होती है वो प्रोवाइड की जा रही है। जो आने वाले AIIMS है, है ना, upcoming AIIMS, मतलब कि जिनका प्रपोजल एक्सेप्ट हो चुका है और जो कंस्ट्रक्शन का काम है वो अभी चल रहा है, मतलब अंडर कंस्ट्रक्शन है, तो वो कौन कौन से है? AIIMS दरभंगा है जो बिहार के अंदर लोकेटेड है, बिहार का सेकंड AIIMS है, क्योंकि बिहार के अंदर ऑलरेडी एक AIIMS प्रेजेंट है AIIMS पटना, और यहाँ पे AIIMS दरभंगा भी है जो कि अभी अंडर कंस्ट्रक्शन चल रहा है। रिसर्च के अकॉर्डिंग 2025 तक ये कंप्लीट होने की पॉसिबिलिटीज़ है। नेक्स्ट AIIMS रेवारी जो कि हरियाणा में लोकेटेड है, मतलब लोकेटेड नहीं है अभी तक, इसका अंडर कंस्ट्रक्शन काम चल रहा है, तो ये भी 2025 तक बता रहे हैं, इसका भी जो कंस्ट्रक्शन का काम कंप्लीट हो जाएगा, इस्टेब्लिशमेंट होने की। ये रिसर्च बेसिस पे डाटा है, वही हम आपको बता रहे हैं। नेक्स्ट है AIIMS अवंतीपुरा, ये कश्मीर के अंदर लोकेटेड रहेगा जो कि अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है। AIIMS Madurai है जो तमिलनाडु के अंदर लोकेटेड रहेगा इन फ्यूचर, और AIIMS बेंगलुरु है जो कि कर्नाटक कर्नाटका के अंदर अपनी जो सर्विस है वो प्रोवाइड करेगा। तो ये 2025 तक अप्रोक्सीमेट स्टैब्लिश होने की पॉसिबिलिटीज़ है, है ना, ये पॉसिबिलिटीज़ ही है, अभी कोई इनका श्योरिटी नहीं है, तो जस्ट हम एक रिसर्च बेसिस डाटा पे यहाँ पे पॉसिबिलिटीज़ मेंशन करें। तो ये अगर हो जाएंगे 2025 तक तो टोटल मिला के फिर हमारे पास 24 AIIMS हो जाएंगे। ये नाइनटीन प्लस नाइनटीन प्लस फाइव मिला के 24 AIIMS हो जाएंगे, जो कि भारत के हेल्थ डिपार्टमेंट को एक मजबूत नींव, एक स्ट्रॉन्ग नींव प्रदान करेंगे, ताकि हमारे जो भारत का हेल्थ सेक्टर है वो एक अच्छे तरीके से उभर के ट्रीट ट्रीटमेंट मिल पाएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को डिजीज़ फ्री हो प्रॉब्लम से दूर रख पाएगा। तो ये एक अच्छी बात है कि total twenty four, twenty five AIIMS हमारे इंडिया के अंदर होने वाले हैं ट्वेंटी टू थाउजेंड ट्वेंटी फाइव तक। तो ये हमारा आज का लेक्चर हो गया। इसमें आपको किसी प्रकार का डाउट है या कुछ भी AIIMS से रिलेटेड आप को डाउट है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी बने रहिए हमारे यूट्यूब चैनल पे। Thank.